Hello friends, welcome back to you helping guide T V. Friends, pregnancy के दौरान अपना और अपने बच्चे का पूरा ख्याल रखना हर माँ की जिम्मेदारी होती है, लेकिन कुछ बातें आपको ध्यान रखना ज़रूरी होगी ताकि आपके बच्चे के विकास में किसी भी प्रकार से कोई कमी ना रह जाए। तो आज के वीडियो में मैं आपको कुछ ज़रूरी सलाह देने वाली हूँ, तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं। सबसे पहले इतना जान लें कि आपका पूरी प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला का वजन आठ से बारह किलोग्राम तक बढ़ना ही चाहिए। इसलिए सबसे पहले तो अपने वजन पर निगरानी रखना शुरू कर दें। यदि आपका वजन कम बढ़ रहा है तो आप अपनी खान पान पर ध्यान दें या अपने डॉक्टर से बात करें। शिशु के विकास में और जीवित रहने के लिए शिशु एक थैली में रहता है जिसमें पानी भरा रहता है, जिसे हम एमनियोटिक फ्लूइड कहते हैं। यह पानी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इसलिए पूरी प्रेगनेंसी के दौरान खूब पानी पिएं ताकि थैली में पानी की कमी ना हो पाए। पानी की कमी से बच्चा सूख जाता है और बच्चे को उचित पोषण नहीं मिल पाता। अब बात आती है शिशु के शारीरिक विकास की, तो आप इतना जान लें कि शिशु की पूरी शारीरिक ग्रोथ प्रोटीन पर निर्भर करती है। इसलिए अपने खाना में सबसे पहले प्रोटीन युक्त भोजन जैसे अंडा, पनीर, दाल, सोयाबीन, दूध आदि को सबसे ज़्यादा वरीयता दें। साथ में हरी सब्जियां, फल, जूस आदि का सेवन करना भी ना भूलें। शिशु के मानसिक विकास के लिए अखरोट, बादाम, दाल खाएं। इससे शिशु का मानसिक विकास अच्छा होता है। समय समय पर डॉक्टर से अल्ट्रासाउंड करवाएं। अपने बच्चे की पूरी स्थिति के बारे में जानकारी जरूर लेती रहें। अगर जहां आपको समझ में आए कि शिशु के विकास में किसी चीज़ में कोई कमी रह गई है तो तुरंत उसे पूरा करने की कोशिश करें और डॉक्टर से इस बारे में बात करें। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। यदि फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो लाइक करिए, शेयर करिए और ऐसे ही प्रेगनेंसी तथा बच्चों से जुड़े हर छोटी से छोटी समस्या के समाधान के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.